Hello guys, welcome to back my YouTube channel. तो चलिए गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं प्लेन बैंड के बारे में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने स्क्रीन के सामने में अलग अलग साइज़ के यह प्लेन बैंड लेके आया हुआ है और आज हम आपको बताने वाले हैं कि इनका यूज़ कहाँ पर किया जाता है। अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं तो हम बता देते हैं कि इसका यूज़ कहाँ पर किया जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये कुछ इस तरह के बने हुए साइज़ के अलग अलग प्रकार के बैंड है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हम इस तरह की नई नई अपडेट्स आप तक पहुंचा सके। लाइक एंड कमेंट करके बताना ना भूले कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है आपको बैंड। यह प्लास्टो कंपनी से मैन्युफैक्चर करती है, यह पीवीसी बैंड है। सबसे पहली चीज़ हम आपको बता दें कि पीवीसी बैंड अलग आते हैं, एचडब्ल्यूआर बैंड और यूपीवीसी बैंड सभी साइज साइज के और सभी फिटिंग्स के अलग अलग बैंड आते हैं। तो हम बता दें कि यह एग्रीकल्चर में भी यूज़ किया जाता है और इसका यूज़ रेन वाटर के भी पानी को निकालने में यूज़ किया जाता है और भी आप किसी दूसरी जगह भी इसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हम बता दें सबसे ज़्यादा ये एग्रीकल्चर में ही यूज़ किया जाता है, क्योंकि दो इंच, ढाई इंच और तीन इंच की जो साइज़ की फिटिंग्स होती है एग्रीकल्चर में, खेतियों में इनका ज़्यादा यूज़ किया जाता है पानी को चलाने में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये फोर के जी का तिरसठ एम एम मतलब ये दो इंच होता है एग्रीकल्चर का। जो आप डंडा पाइप लेते हैं उस डंडे पाइप में यह दो इंच का कहलाता है, तिरसठ एम एम फोर के जी का ये। और आपको अगर इसमें फर्स्ट क्लास चाहिए और इसमें ढाई के जी चाहिए तो ये भी मार्केट में अवेलेबल हो जाता है, जिससे कि हम इसकी प्राइस भी अभी आपको बताने वाले हैं। ये आप देख पा रहे हैं ढाई के जी का ये ये ढाई इंच का है। इस प्रकार से देख पाएंगे आप कि इस पर भी प्लास्टो कंपनी ने इसे मैन्युफैक्चर किया हुआ है, इसे बनाया है प्लास्टो कंपनी ने। पचहत्तर एम एम मतलब दो ढाई इंच का यह बना हुआ है। इस तरह से आप देख पा रहे होंगे फोर के जी का ये I S I mark इस पर लगा हुआ है। इस तरह से देख पा रहे हैं आप। इसकी भी प्राइस हम आपको बता देंगे कि क्या रहती है। ये देख पा रहे होंगे आप कि यह कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है, नब्बे एम एम का। यह तीन इंच कहलाता है, फोर के जी का यह सेकंड क्लास है। और इसमें अगर आप फर्स्ट क्लास लेना चाहते हैं तो वो भी आपको वर्जन का माल कुछ ज़्यादा प्राइस में मिलता है। हम बता देंगे इनकी प्राइस क्या होती है। इनकी सबसे ज़्यादा मांग एग्रीकल्चर में की जाती है, जो कि पानी को चलाने में खेतियों में यूज़ किया जाता है। पाइपलाइंस जो गड़ी हुई रहती है उन पाइपलाइंस में इन्हें लगाया जाता है ताकि आप इस तरह लगा के उसमें पानी को नीचे अंदर में गड़ी हुई पाइपलाइन से ऊपर की ओर पानी को निकाल सके। और इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि ये 110 एम एम का फोर के जी ये इस तरह से हमने इसे भी लेके आया हुआ है। ये चार इंच का बैंड है।
जो कि हम बता दें इन बैंड का यूज़ सबसे ज़्यादा हमने बता दिया आपको एग्रीकल्चर में किया जाता है। और आप अगर दूर से पानी निकालना चाहते हैं रेन वाटर के पानी को, अगर आप थोड़ा दूर से हटा के पानी निकालना चाहते हैं तो इस बैंड को भी लगा सकते हैं। अगर आप चिपका के पानी को निकालना चाहते हैं तो चार इंच, दो इंच, ढाई इंच सभी साइज़ के अलग अलग एल्बो आ जाते हैं, आप उन्हें भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि वो पास से निकलते हैं और इनका थोड़ी दूरी लंबी दी गई है। इस तरह से आप इन्हें एल साइज़ में इसे बनाया गया है। तो हम आपको इनकी प्राइस बता दें कि इनकी मार्केट में क्या प्राइस रहती है। इसकी मार्केट में थर्टी रुपीज़ रहती है प्राइस, जो कि ये फोर के जी है और इससे ढाई के जी को लेना है आपको तो इसकी, उसकी प्राइस कुछ कम रहती है। और ये देख पा रहे हैं आप फोर के जी का, ये पचहत्तर एम एम का बैंड है। इसकी प्राइस मार्केट में आपको फिफ्टी रुपीज़ से सिक्सटी रुपीज़ के बीच में मिल जाती है। और ये आप देख पा रहे होंगे कि नब्बे एम एम का जो दिखाई दे रहा है आपको, ये आपको अस्सी रुपये से सौ रुपये के बीच में मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। और ये जो देख पा रहे हैं आप चार चार इंच का या फोर के जी का, अगर इससे आपको लो क्वालिटी चाहिए तो आपको सब इन्हीं से कम प्राइस में मिल जाते हैं। और ये जो देख पा रहे हैं आप, ये चार इंच का, इसकी प्राइस कुछ ज़्यादा रहती है, सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये के बीच में इसकी प्राइस रहती है। अगर आप इससे हाई लेना चाहते हैं सिक्स के जी तो वो भी मार्केट में अवेलेबल हो जाते हैं, जिनकी प्राइस उनकी गैस से हिसाब से दी जाती है। तो इस तरह से आप इन बैंड के साइज़ को समझ सके होंगे और उनका यूज़ कहाँ पर किया जाता है ये समझ सके होंगे। तो है गाइज़, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। आप इसी तरह की हार्डवेयर रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं कि हार्डवेयर टूल्स क्या-क्या है और उन सारे हार्डवेयर टूल्स की हमने अलग-अलग पर्सनली वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करके रखा हुआ है, आप जाके देख सकते हैं और उन सारे टूल्स के बारे में सीख सकते हैं। Thank you.